ये कॉरोना वाइरस के नाम पर डरने की जरूत नहीं है, जांदूत होने की जरूत है, देखिए क्या करना है, एक तो हमें बिना जरूरत के कहीं इकठा होने से बचना होगा, और दूसरा, हमें बार बार जितना हो सके, अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करने चाहिए, अपने चेहरे को, अपने नाक और अपने मूँ को, बार बार छूने की हमारी जो आदत है, अब थोड़ा उस आदत को बदलना होगा, जितना हो सके, इस आदत को हमें कंट्रोल करना है, और धूले हुए हाथों से ही, अपने मूँ को टच करना चाहिए, जानकाओं का कहना ये है, कि एक खास्ते या छिन्ते समय, जो छीते निकलते हैं, सांस के साथ अज़े छोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है, उसमें जो भी संपर्ग में आता है, उसे ये फैलता है, ऐसे में, जिसमें चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं, उसमें ये वाइरस कई दिनों तद जिवित रह सकता है, इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है, एक और आदब हमें जरूर डालनी है, अगर खांसी और छीख हमें आती है, तो कोशिच यही करनी है, कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े, और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है, उसे भी दूसरों के संपर्ग में न आने दे, जिन जिन लोगों को ये संक्रमर हुआ है, उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है, पूरे बहुच में रखा जाता है, लेकि अगर किसी साथी को शक होता है, कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्ग में आया है, तो उसको बहुत गवराने की जरूरत नहीं है, अपने मूँ को मास्क से जंक करके, या किसी बड़े कपड़े से डंक करके, सबसे पहला काम करना चाहिए, किसी ने किसी नज़री की अस्पताल में चेक करवाली की, यह बहुत जरूरी है, परिवार में जो बाकी लोग होते हैं, उनको भी इंफेक्शन होने की आशनका ज्यादा होती है, ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए ग्लज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खास्ते या च्षिंगते समय जो हवा निकलती है उसके साथ जो छोटे-छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉपलेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड़्जेस करते हमारा हाथ बार बार मुवरक को छूता है इससे बचाव की जग़ इंफेक्शन फैलने के आशनका पर जाती है साथ यो ऐसे समय में अप्माहिर में तेजी से फैलती है कोई कहता है ये नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चाप नई चीज़े लेकर के आ जाएंगे कि ये खाने से करोना वायरस से बचा जा सकता है धिकना करने से बचा जा सकता है मेरी सभी देशवास्यों प्रातना है महरबानी करके इन अप्वावों से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक्टर की सला से ही करे हम स्वायम डॉक्टर न बच जाएं और हाँ पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है अगर किसी कारण से हमने यह आदत छोड़ दी है तो हम भी हाद मिलाने के बजाएं इस आदत को फिर दे डालने का भी मैं समाता यह उत्तम समय है नमस्ते करके ही यह दूसरे को ग्रीब करना चाहिए तो मुझे विश्वास है कि छोटी छोटी बाते है साहे दॉक्तर लोग भी आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताएंगे तराओने डरने की जरूद नहीं है फाइफ पैदा करने की जरूद नहीं है फाइफ हलाने की जरूद नहीं है बस इतनी फीज चिंटा करनी है ये कॉरोना वाइरस के नाम पर डरने की जरूत नहीं है, जातरूत होने की जरूत है, अप्वाइंट हलाने की जरूत नहीं है, उसमें जो डूज एंड डॉंस है, उसका पालन करने की जरूत है, अगर इतना हम कर लेंगे, तो हम बिज़े हो करके आगे बढ़ेंगे, मेरी फि आपको बहुत बहुत शुक्ता मुलाएं बहुत बहुत धन्यवाद